हेलो फ्रेंड्स, आज मैं क्रिस्पी और क्रंची करेले की रेसिपी को लेके आई हूँ। और ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में फ्रेंच फ्राइज़ की तरह लगता है, क्योंकि इसको मैंने लंबा लंबा कट किया है। तो चलिए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैंने ये करेले ले लिए हैं, आप इसमें कोई से भी करेले ले सकते हैं, बड़े वाले, छोटे वाले। और इनको देखिए इस तरीके से काटना है। मैं आपको काटने का प्रोसीजर बता देती हूँ। तो इसमें ये जो बीज के बीज हैं ये निकाल दीजिएगा, क्योंकि देखिए क्या है कि ये बीज इसमें थोड़े से पके हुए हैं, फिर आप इनको फ्राई कर लेंगे तो ये फिर मुंह में आते हैं और अच्छे नहीं लगते हैं। अगर बीज कच्चे हों तो फिर आप इनको, अ, ऐसे ही काट सकते हैं। और फिर इसके बाद देखिए इस तरीके से कट करना है, लंबा लंबा लेकिन पतला कट करना है, मोटा नहीं कट करना है। देखिए इसमें एक पीस मोटा है जिसे मैं अगेन दोबारा से कट करूंगी इस तरीके से। अगर आप इसको पतला कट करेंगे तभी ये क्रंची बनेगा, अदरवाइज नहीं बन पाएगा और इसमें थोड़ी कड़वाहट भी बची रहेगी। इसीलिए इसके काटने पे ज़्यादा ध्यान रखना है कि इसको काटना कैसे है। इस तरीके से लंबा लंबा काटना है, जैसे फ्रेंच फ्राइज होती हैं ऐसे ही काटना है। और ये आपको बिल्कुल भी, ये मेरी गारंटी है कि ये बिल्कुल भी आपको कड़वा नहीं लगेगा अगर आप इसको इस तरीके से बनाएंगे करेले को। और ये बच्चों का भी धीरे-धीरे फेवरेट बन जाएगा। और देखिए सारा का सारा करेला मैंने कुछ इस तरीके से काट दिया है और ये हमारा छोटू सा पीस बच गया था बीच में। और फिर उसके बाद इसको भी मैंने इस तरीके से छोटू को भी कट कर दिया है। देखिए ऐसे पतले पतले पार्ट में कट कीजिएगा। और ये मेरा सारा का सारा करेला कट हो गया है। जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं उनका मेज़रमेंट मैं डिस्क्रिप्शन लिस्ट में डाल दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। और फिर इसके बाद ये जो ऊपर नीचे का और बीच के बीज जो पके हुए थे वो बचे हैं, वो मैंने दूसरी टोकरी में निकाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं मस्टर्ड ऑयल डालूंगी। देखिए एक बड़ा चम्मच मस्टर्ड ऑयल का डालिएगा, क्योंकि ये ऑयल जो है आपका बाद में भी काम आ जाएगा। और अब हम इनको क्या करेंगे, इनको फ्राई करेंगे और फ्लेम आपकी हाई पे रहनी चाहिए, तभी ये क्रंची बनेगा, अदरवाइज ये पानी छोड़ देगा और सिम फ्लेम रहेगी तो ये और सॉगी हो जाएगा। इसीलिए फ्लेम हाई कीजिएगा और इसको इस तरीके से हिलाते हुए आप इसको थोड़ा सा फ्राई कर लीजिएगा। बस यहीं पे ये क्रंची बन जाएगा। और थोड़ा सा मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, जिससे ये जो भी पानी है वो छोड़ दे अपना। देखिए इस तरीके से। और फिर इसको हिलाते हुए थोड़ा हिलाते रहिएगा, अदरवाइज नीचे का जो करेला आपने कट किया है वो जल जाएगा और ऊपर का वो पकेगा नहीं। इसीलिए इसको हिलाते हुए और फिर इसके बाद मैंने इसको ढक दिया है और देखिए पूरी तरीके से मेरा करेला पक चुका है और हल्का क्रंची भी हो चुका है। देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा, मैं एक पीस आपको उठाकर दिखाती हूँ। देखिए जो आपने बिल्कुल पतला कट किया था वो इस तरीके से बन गया है और सारा का सारा करेला देखिए अच्छे से पक चुका है। ये आपको दिखाई दे रहा होगा, सारे पीसेस अच्छे से पक चुके हैं। अब देखिए इसकी तैयारी के लिए क्या लिया है मैंने, दो बड़े प्याज लिए हैं और ये लहसुन लिया है, चार से पाँच कलियां हैं और प्याज को मैंने बड़ा-बड़ा कट किया है। ये रेड चिली, खड़ी रेड चिली ली है और ये टमाटो लिया है। टमाटो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए अगर आप इस विधि से बनाएंगे इसको तो ये बहुत टेस्टी बनेगा। सारी चीज़ें फॉलो कीजिएगा। फिर इसके बाद मैंने मस्टर्ड ऑयल, वो उसमें जो बच गया था कढ़ाई में, मैंने अलग से नहीं लिया है, बच गया था जो कढ़ाई में वही डाला है। फिर इसके बाद जीरा और लहसुन डाल दिया है, अच्छे से पका लेंगे। देखिए इस तरीके से जीरा और लहसुन। और फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, अपनी प्याज डाल देंगे जो हमने कट करके रखी है। प्याज को छोटा-छोटा नहीं कट करना है, थोड़ा बड़ा-बड़ा कट कीजिएगा। देखिए ये जो रेड चिली मैंने खड़ी रेड चिली ली है, आप इसकी जगह पे रेड चिली पाउडर भी ले सकते थे, लेकिन इसको इस तरीके से अगर आप यूज़ करेंगे तो भी एक अलग सा टेस्ट आता है। और इसको जब आप ऑयल में ऑनियन फ्राई करेंगे तभी आप डाल दीजिएगा, तो ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगी। और देखिए अब इसके बाद हम इस पे सबसे ज़रूरी चीज़ सौंफ, सौंफ डालेंगे। एक बड़ा चम्मच मैंने भर के डाली है सौंफ, और ये इसके टेस्ट को एनहेंस कर देगी और थोड़ा सा मिठास ला देगी। फिर इसके बाद मसाले डालेंगे, वही हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, सारी चीज़ें इसमें डाल देंगे और बाद में सॉल्ट ऐड कर देंगे। ध्यान रखिएगा पहले भी हमने करेले में भी सॉल्ट डाला था, तो इसीलिए अभी थोड़ा कम ही सॉल्ट ऐड कीजिएगा। और फिर इसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे आपके मसाले भी भुन जाएं। देखिए मैंने ऑयल और नहीं चढ़ाया है, उसी ऑयल में ही हमारा देखिए सारा काम हो गया। अनियन भी भुन गई और हमारा करेला भी भुन गया। अब इसके बाद मैंने इसमें एक बड़ा चमचा कर्ड ऐड करी है। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको हाई फ्लेम पर इसको भूनना है। इसका जितना कर्ड का जो पानी होता है, ये पानी छोड़ेगी, वो सब अच्छे से आपको भून लेना है। आपको करेला एकदम से नहीं डालना है, बस यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है यहाँ पर, और बहुत अच्छे से हाई फ्लेम पे भूनना है। अब देखिए प्याज एकदम से भुन गई है और जो कर्ड का टेस्ट है वो इसमें आ गया है। अब ये बिल्कुल सही टाइम है करेले को डालने का। अब मैंने जो हमने फ्राई करके करेला रखा था वो डाल दिया है। हम इसे शैलो फ्राई कहेंगे क्योंकि मैंने पूरी तरीके से इसको बहुत सारा तेल में नहीं फ्राई किया है, बहुत कम तेल में फ्राई किया है, जिससे ज़्यादा ऑयली ना हो जाए सब्ज़ी। और ये हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट बन चुकी है, सारे मसाले डल चुके हैं, करेला भी डल चुका है और हमारा ऑलरेडी पक गया था करेला। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी करेले की, क्रंची करेले की सब्ज़ी तैयार है और ये बिल्कुल भी आपको कड़वी नहीं लगेगी, ये मेरी गारंटी है। इस टाइम पर हम धनिया पत्ता डाल देंगे और अगर आप चाहें तो ये बिल्कुल सही टाइम है टमाटर डालने का। तो मैं बिल्कुल लास्ट में जब सर्व करने वाली होती हूँ तभी टमाटर डालती हूँ। देखिए इसके दो फ़ायदे हैं। एक फ़ायदा तो ये है कि ये कलर ऐड कर देता है, ज़्यादा ग्रीन ग्रीन करेले के कलर से हटके थोड़ा ग्रीन और रेड हो जाता है, तो वो देखने में अच्छा लगता है सब्जी। और टमाटर को आपको अच्छे से गलाना नहीं है, टमाटर थोड़े खड़े-खड़े रहेंगे तो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं और टेस्ट भी एनहांस करते हैं। तो हमारी सुपर क्रंची करेले की सब्जी बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो अब आइए इसको सर्व कर लेते हैं। और आप, आपको दिखाई दे रहा होगा बिल्कुल भी karela mix नहीं हुआ है, एकदम अलग-अलग है। प्याज टमाटर सब चीज़ें आपको अलग-अलग दिखाई दे रही होंगी। और ऊपर से इसको गार्निश कर लेंगे धनिया पत्ता के साथ। और ये हमारी टेस्टी करेले की सब्ज़ी एकदम रेडी है खाने के लिए। आप इसको चपाती के साथ या चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल। और मेरे चैनल का नाम है abhivandana10। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में कुछ और नए टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।